स्वागत है आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से। और पिछला वीडियो जो आपने देखा बेन के कीमत निर्धारण सिद्धांत का, वो टेस्ट वन के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आज हम चर्चा करेंगे टेस्ट वन का पेपर एट मैक्रो ECONOMICS के ट्रेड साइकिल, व्यापार चक्र में शुम्पीटर की जो आलोचनात्मक व्याख्या है उस पर हम बात करेंगे। यह जो सिद्धांत है वो नवप्रवर्तन सिद्धांत के आधार पर है और यह जो सिद्धांत है वो बहुत ही अच्छा है। आप थ्योरी को देखिए तो समय गवाते हुए नहीं भी हम लोग चैनल के माध्यम से जो है पढ़ने का काम कर रहे हैं। वैसे भी सभी भैया बंधु जो मेरे हैं जिनको दिक्कत होता है उनको यह चैनल पे बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और याद भी कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनको किताब नहीं है तो उनको भी जो है पढ़ने में आराम हो जाता है। तो समय को ना गवाते हुए स्टार्ट करते हैं और आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और पूरा वीडियो देखिए। पूरा वीडियो देखने से आपको आइडिया मिलेगा कि क्या है इसका तरीका। तो आज हम चर्चा करेंगे कि जोसेफ शुम्पीटर ने व्यापार चक्र के नवप्रवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया। नवप्रवर्तन का मतलब क्या होता है वो भी हम आपको बता रहे हैं, सुनिए पूरा। शुम्पीटर के अनुसार आर्थिक विकास प्रक्रिया भी सहज नहीं होती है। जब भी इकोनॉमिकल डेवलपमेंट होता है इकोनॉमिक एक्टिविटी के आधार पर, तो वो ईजी नहीं होता है। उसमें बहुत सी ऐसी बातें हैं जो कि फ्लक्चुएशंस यानी कि उच्चावचन, पूंजीवादी देश की आर्थिक प्रणाली में आर्थिक उच्चावचन यानी कि इकोनॉमिकल फ्लक्चुएशंस आते रहते हैं। एक सामान्य घटना है कि कभी कीमत बढ़ गई तो कभी मूल्य कम हो गई, तो कभी रॉ मटेरियल्स का दाम बढ़ गया, तो कभी मजदूर महंगे मजदूर महंगे हो गए, तमाम तरह की बातें हैं। पूंजीवादी आर्थिक प्रणाली में समय समय पर जो नव परिवर्तन आते हैं, नव परिवर्तन मतलब नव मतलब नया, परिवर्तन मतलब बदलाव, नया बदलाव आया टाइम टाइम पर, उन्हीं के आर्थिक उच्चावचन यानी कि इकोनॉमिकल फ्लक्चुएशंस जो उपस्थित होते हैं उनको सही करने के लिए हम लोग चेंजेस को लाते हैं, नियो क्लासिकल चेंजेस लाते हैं, जिसके कारण अर्थव्यवस्था एक आर्थिक अवस्था को छोड़कर दूसरी आर्थिक अवस्था की ओर चल देती है। यानी कि नवप्रवर्तन का अर्थ हो गया कि जब इकोनॉमिकल फ्लक्चुएशंस यानी कि आर्थिक परिस्थितियों में परेशानियां उत्पन्न होने लगी, संतुलन नहीं मिल रहा है, तो वहां पर हम लोग एक आर्थिक व्यवस्था अवस्था को छोड़कर यानी कि एक इकोनॉमिक कंडीशन को छोड़कर दूसरे इकोनॉमिक कंडीशन की ओर जाते हैं, इस अपेक्षा में कि कुछ बदलाव होगा और हम स्थिरता को प्राप्त करेंगे। यही है उद्देश्य नवप्रवर्तन का। नवप्रवर्तन के अनुसार <clears throat> मान की माफ कीजिएगा, शुम्पीटर के अनुसार नवप्रवर्तन का अभिप्राय ऐसे नवीन परिवर्तन से है जिसमें उत्पादन की वर्तमान तकनीक प्रणाली में परिवर्तन उद्यमियों के द्वारा किया गया जाता है। उद्यमियों यानी कि इंटरप्रेन्योर क्या करते हैं, टेक्नोलॉजी के आधार पर इकोनॉमिकल चेंजेस लाकर स्टेबिलिटी को प्राप्त करना चाहते हैं। शुम्पीटर के विचार में आर्थिक विकास तब उत्पन्न होता है जब उत्पादन प्रक्रिया में उत्पत्ति के साधनों के नए संयोगों के प्रयोग द्वारा अधिक लाभ अर्जित करने के लिए प्रयास किया जाता है एवं यही प्रयास अर्थव्यवस्था में नवीन साम्य की स्थिति उत्पन्न करती है। नवीन साम्य मतलब न्यू इक्विलिब्रियम कंसेप्ट को लाता है। शुम्पीटर के नवप्रवर्तन के श्रेणी में निम्नलिखित बातों को शामिल किया गया है। किसी नवीन वस्तु का उत्पादन, जैसे कोई नया चीज़ बना रहे हैं, उत्पादन की किस नवीन पद्धति का विकास हो रहा है, हम किस तरह से प्रोडक्शन के नए कंसेप्ट को डेवलप कर पाएंगे, नया बाजार कैसे डेवलप कर सकते हैं, आर्थिक प्रबंध, माफ़ कीजिएगा, इंडस्ट्रियल जो मैनेजमेंट होते हैं और जो ऑर्गेनाइजेशंस का जो होता है रिकंस्ट्रक्शंस, पुनर्गठन जिसको हम कहते हैं, उस पर भी ध्यान जाता है। इस प्रकार शुम्पीटर के नवप्रवर्तन एवं अवसर आविष्, माफ़ कीजिएगा, <clears throat> गला थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है तीन दिन से, इसलिए हम थोड़ा वीडियो बनाने में बहुत प्रॉब्लम होता है। इस प्रकार फिर भी चलिए, आप लोगों के सपोर्ट के कारण जो है बहुत अच्छा लगता है, तो हम अपने आप को भी जो है मैनेज करके वीडियो बना रहे हैं। बस खाली लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, बहुत अच्छा लगता है, सबका सपोर्ट मिलता है। तो इस प्रकार शुम्पीटर के नवप्रवर्तन एवं आविष्कार में मौलिक भेद हैं। शुम्पीटर के विचार में नवप्रवर्तन अचानक उत्पन्न नहीं होते हैं। नवप्रवर्तन कहीं से अचानक उत्पन्न नहीं होता है। कोई भी नई बातें आपके जहन में आती है, इसका मतलब किसी चीज़ की अभाव या किसी चीज़ की ऐसी किसी बात की ऐसी परिस्थितियों से आप परेशान रहते हैं और नए तरफ जाते हैं जहां पर जो है नई चेतना या नई परिस्थिति को बहाल करने का या परेशानी से निकलने के लिए हम क्या करते हैं। शुम्पीटर के विचार में नवप्रवर्तन अचानक उत्पन्न नहीं होते हैं, बल्कि उद्यमियों के द्वारा क्रियात्मक रूप से, मतलब एक्टिविटी में शामिल किए जाते हैं, डेवलपमेंट एक्टिविटी में शामिल किए जाते हैं। इसका तात्पर्य है कि उद्यमी ही नवप्रवर्तक होते हैं, उद्यमी यानी इंटरप्रेन्योर ही चेंजेस लाते हैं। इसलिए शुम्पीटर के नवप्रवर्तन सिद्धांत का केंद्र बिंदु उद्यमी ही होते हैं। उद्यमी का मतलब इंटरप्रेन्योर। शुम्पीटर का कहना था कि इंटरप्रेन्योर जो होते हैं वही नियो क्लासिकल या न्यू चेंजेस इकोनॉमिक एक्टिविटी में लाते हैं। ठीक है, अब कहता है क्या कि किस तरह से लाते हैं, तो शुम्पीटर ने माना है कि जो उद्यमी ही है वह क्या है, नवप्रवर्तन का केंद्र है। शुम्पीटर ने यह माना है, शुम्पीटर ने यह माना है कि नवप्रवर्तन का आकार एक समान नहीं होता है। चेंजेस भी जो होते हैं या नया कंसेप्ट भी आता है वो अलग-अलग होता है, बल्कि आकार में विभिन्नता पाई जाती है, यानी अलग-अलग तरीके से अलग-अलग उद्यमी सोचते हैं। क्योंकि उद्यमी एक इंसान है और हर एक इंसान की जो सम-, समझने सोचने की शक्ति है आर्थिक जगत में वह भी अलग-अलग है और जो सामान्य परिस्थितियां हैं उनमें भी। अब कहता है कि व्यापार पहला है इसमें समृद्धि काल। समृद्धि काल क्या होता है? व्यापार चक्र की अवस्थाओं की व्याख्या के लिए शुम्पीटर अर्थव्यवस्था में साम्य की परिस्थिति एवं की परिकल्पना करते हैं, यानी कि जब हम इक्विलिब्रियम में रहेंगे तो हमारा आर्थिक जगत स्थिर है, जहां बचत एवं विनियोग बराबर होते हैं, यानी कि सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट जो है दोनों इक्वल रहते हैं, इक्विलिब्रियम में रहते हैं और अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार पाया जाता है। ऐसी दशा में यदि नवप्रवर्तन उपस्थित हो जाते हैं तो उत्पादन प्रक्रिया में नई उत्पादन तकनीक अपनाने से उत्पादकों को लाभ एवं प्रेरणा दोनों मिलती है। ठीक है, यानी कि इसमें क्या हुआ कि जब ऐसी दशा में नवप्रवर्तन उपस्थित होते हैं, यानी नया चेंजेस आता है, तो उत्पादन की प्रक्रिया, प्रोडक्शन का प्रोसेस जो होता है और उत्पादन की तकनीक, प्रोडक्शन का जो टेक्निक होता है, दोनों से उत्पादकों को लाभ, मतलब प्रोडक्शन प्रोड्यूसर्स को लाभ होता है और प्रेरणा भी मिलती है। चेंजेस करने से कुछ नया नया बात दिमाग में आएगा, लेकिन उत्पादन प्रक्रिया में उत्पत्ति के साधनों का अभाव उपस्थित होगा।
क्योंकि अर्थव्यवस्था में उत्पत्ति के सभी साधन में पूर्ण रोजगार की स्थिति में नव प्रवर्तन वाले उद्योग में उत्पादन तभी संभव हो पाएगा जब उत्पत्ति के साधनों को अधिक परिश्रम का प्रलोभन दिया जाए। अधिक परिश्रम का प्रलोभन का मतलब हम अधिक से अधिक क्या करेंगे, पूर्ण रोजगार की स्थिति होगी। नवप्रवर्तन वाले उद्योग में उत्पादन एवं तभी संभव होगा जब पूर्ण रोजगार होगा। और पूर्ण रोजगार कैसे होगा? उत्पत्ति के साधनों में अधिक परिश्रम, यानी हमको जो लेबर वाला थ्योरी है, मतलब जो हमको जो मेहनत वाला पार्ट है, उसमें लोगों को प्रलोभन देना होगा कि आप इतना काम कीजिएगा तो हम इतना पैसा देंगे, या इतना चीज़ करोगे तो इतना प्रोडक्शन होगा, एवं वर्तमान उद्योग को छोड़ने के लिए प्रेरित किया जाएगा। और हम कुछ नया चीज़ कर लाएँगे कि भाई अगर आप हज़ार यूनिट प्रोडक्शन करते हैं तो हम आपको इतना सैलरी देंगे, दस हज़ार करेंगे तो इतना देंगे, पचास हज़ार करेंगे तो इतना देंगे। और ये एग्जाम्पल हमारे जगत में देखा गया है। कुछ एयरटेल या सिम बेचने वाले क्या करते हैं, पाँच सौ छः सौ सिम एक दिन में बेचते हैं और हज़ार बारह सौ रुपये पर डे का कमा लेते हैं। ठीक है, लोगों को लगता है ये सिम फ्री में मिल रहा है, लेकिन कंपनी का तो टारगेट उसको दिया हुआ है। और अक्सर आजकल जो एमएनसी कंपनी है इसमें यही टारगेट दिया कि आप इतना जो है यूनिट बेचिए, इतना यूनिट का बिजनेस कीजिए, हम आपको इतना बेनिफिट देंगे, इतना परसेंटेज देंगे। तो उसमें लाभ है ना छुपा हुआ कि अगर हम दस लाख बेचेंगे तो हमको दस हज़ार मिलेगा, हम बीस लाख बेचेंगे तो हमको पच्चीस हज़ार मिलेगा, ऐसे होता है। उच्च पारिश्रमिक मतलब हाई लेबर का, हाई लेवल का जो है एकदम मेहनत चाहिए उसमें, प्रलोभ देकर अर्थात उत्पत्ति के साधनों की कीमत में वृद्धि कर देगा। और जैसे ही आप बहुत ज़्यादा बेचने के लिए आगे बढ़ेंगे तो उत्पादन की प्रक्रिया भी बहुत तेज़ी से होगी। जब उत्पादन बढ़ेगा इसका मतलब बाजार में वो सामान बिक रही है तो कीमत में भी वृद्धि कर देगा उत्पादक करता, जिससे वर्तमान उद्योग का उत्पादन स्तर घट जाएगा और जो बाकी लोग काम कर रहे थे उस बिजनेस में उनको लॉस होने लगेगा या उनका जो है रेट कम हो जाएगा प्रॉफिट का, एवं रोजगार में लगे हुए उत्पत्ति के साधन की क्रिया शक्ति में वृद्धि होगी। उसके बाद यूनिट भी डेवलप करेगा अच्छे से, प्रोडक्शन का जो भी यूनिट है, जिससे बाजार में मांग बढ़ेगी और मांग भी को प्रभावित करेगा, मांग बढ़ने लगेगी, मांग के अनुसार पूर्ति को भी समायोजित करेगी। जिस तरह से मांग बढ़ेगा तो उत्पादकर्ता पहले से ही प्रलोभन में है और जो प्रलोभन में तो है ही, उसको उत्पादन करना है और पूर्ति जब ज़्यादा डिमांड होने लगेगा तो ज़्यादा सप्लाई करने की चेष्टा करेगा और अपने पारिश्रमिक को बढ़ा देगा। समायोजित करने तो पूर्ति की की गई वस्तुओं की कीमत में वृद्धि होने लगती है। कुल मिलाकर अर्थव्यवस्था समृद्धि की ओर बढ़ने लगती है, मतलब इकोनॉमी जो है स्टेबल होने लगता है धीरे धीरे। अब प्रतिसार अथवा मंदी, इसमें मंदी कब आता है? कहता है कि दूसरा पॉइंट था शुम्पीटर के अनुसार कि समृद्धि काल में जब नवीन उद्योगों का विकास होता है तो बाजार में नई वस्तुओं की बाढ़ जैसी आ जाती है। नवीन वस्तुओं नई वस्तुओं के बाढ़ जैसी आने का मतलब क्या है कि जब समृद्धि काल उत्पन्न होगा तो बहुत सारे नए प्रोडक्ट बाजार में आ जाते हैं। परिणाम स्वरूप नवीन वस्तुओं का मध्य प्रतियोगितात्मक परिस्थितियां उत्पन्न हो जाती है, यानी कि सभी के बीच में कंपटीशन होने लगता है कि अगर एक कलम हम ये बना रहे हैं तो इसी कलर का, इसी डिजाइन का दूसरा कलम भी है, उसका दाम ये है, तो कम उत्पादों के बीच में कंपटीशन बढ़ता है। उपभोक्ता नवीनता प्रेमी होने के कारण पुरानी वस्तुओं का त्याग करने लगता है तथा नए उद्योगों के मौलिक नई वस्तुएँ, नई वस्तुओं की बिक्री से प्राप्त लाभ से बैंकों के ऋणों का भुगतान करना आरंभ कर देता है, जिससे अर्थव्यवस्था में बैंक साख की पूर्ति में कमी आती है। अब यहाँ पर एक लाइन है कि जो नई उद्योगों की मौलिक नई वस्तुएँ, जो नए नए प्रोडक्सर प्रोड्यूसरों ने जो लाभ की अपेक्षा के लिए फर्मों में आए थे, वो क्या करते हैं, बिक्री से प्राप्त लाभ से बैंकों के ऋणों का भुगतान करना आरंभ कर देते हैं। जो पैसा आया उससे बैंक का जो लोन लिए वो दे देने लगते हैं। अर्थव्यवस्था में बैंक में साख की कमी पूर्ति, साख की पूर्ति में कमी आती है। फिर वहाँ पर क्रेडिट सिस्टम जो सप्लाई दे रहा था बैंक क्रेडिट का, उसमें थोड़ा कम आने लगता है। परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था की प्रतिसार अथवा मंदी उत्पन्न होने लगती है। इकोनॉमी में फिर से वही डिप्रेशन आने लगता है, जिसे शुम्पीटर ने स्वतः अवस्फीति का नाम दिया है, इन्फ्लेशन को स्टैगफ्लेशन का नाम दिया है, जिसके कारण पुराने उत्पादक पुरानी वस्तुओं के उत्पादन की कमी लाएँगे और क्या करेंगे, जो पहले से लोग बना रहे थे वो पहले भी कम करने लगेंगे। अब जब कम करने लगेंगे तो बैंक का पैसा भी नहीं दे पाएँगे, चूँकि उनको लाभ कम होगा तो ऋण देना भी मुश्किल है, तो बैंक में ऐसे भी साख की कमी होने लगी। एवं उन उद्योगों में नए लोग, उन लगे लोग की आय, क्रय शक्ति और कमी, रोजगार में कमी सब आ जाएगा। मतलब जब बहुत सारा सामान बना के बाजार में रख दीजिएगा, खरीदने वाला नहीं है, तो फिर सब लोगों को सैलरी कैसे देंगे? सब लोग को सैलरी जब नहीं देंगे, क्यों नहीं दे रहे हैं, तो क्रय शक्ति पर प्रभाव पड़ा है। लोग को लगता है ढेरी चीज सारा सामान है, समझ में ना आ रहा कौन सा खरीदे। ऐसी स्थिति में रोजगार में भी कमी आएगी। जब हमको सैलरी नहीं मिलेगा तो हम कंपनी में काम नहीं करेंगे। तो प्रलोभन के परिस्थिति में इतना अति हो जाता है कि बाद में वही प्रलोभन जो है क्या करता है, आपको दुख का कारण बनता है। यानी कि जो आदमी दस लाख रुपए महीना कमा रहा था वो एक लाख रुपए महीना कमाने में मजबूर हो जाता है या शायद नौकरी छोड़ देता है। ऐसी परिस्थिति को अर्थव्यवस्था में मंदी काल में डिप्रेशन में चले जाती है। कोरोना के ठीक पहले यही चल रहा था पूरे विश्व में। कोरोना आने के बाद बहुत सारी अर्थव्यवस्थाएँ धस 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 धरातल में चली गई या माइनस हो गया, और अब वो जो उठ रही हैं, तो यही परिस्थिति जो हमने सेकेंड पढ़ा, समृद्धि काल और दूसरा प्रतिसार एवं मंदी काल, ये दो पॉइंट इसमें था। इसके बाद अब इस पर आलोचना है। कहता है क्या, शुम्पीटर के व्यापार चक्र में पूर्ण रोजगार की मान्यता को आधार जो है माना गया है। शुम्पीटर का कहना है कि यहाँ पर जो है हम पूर्ण प्रतियोगिता होगा तभी हम जो है प्रतिलोभन की परिस्थिति से बाजार में नव प्रवर्तन का सिद्धांत जो है साध पाएँगे, जो कि एक अव्यवहारिक है। पूर्ण प्रतियोगिता, माफ कीजिएगा, पूर्ण रोजगार जो है हमेशा अर्थव्यवस्था में कभी पाई नहीं गई है। यह सिद्धांत इस गलत अवधारणा पर आधारित है कि प्रत्येक नवप्रवर्तन का बैंक साख की पूर्ति में वृद्धि होती है। अब कहता है कि सबको बैंक क्रेडिट सिस्टम से प्रॉब्लम में होने लगेगा, सप्लाई क्रेडिट सिस्टम के सप्लाई पर जो इफेक्टेड होगा। वास्तविक जगत में ऐसा नहीं होता है। नवप्रवर्तन का वित्त पोषण बचतों एवं विकास कोषों के द्वारा किया जाता है, यानी कि डिप्रेशन जब हो जाता है तो कंपनियाँ बंद नहीं होती हैं, वो अपने सेविंग्स और शेयर मार्केट्स में लगाए गए पैसे और कुछ डेवलपमेंट फंड्स रखती है अपने पास कंपनी की खराब दिनों के लिए, उससे भी वो अपना पोर्शन यानी कि कंटिन्यूअस प्रोसेस में प्रोडक्शन करते रहती है या एम्प्लॉय के को सैलरी देते रहती है या कंपनी का जो कार्य है उसको सुचारू रूप से करती है। इसलिए अवधारणा संदिग्ध मालूम होती है, मतलब यहाँ पर कन्फ्यूजन है जो वो बोले। आर्थिक प्रगति केवल नवप्रवर्तन का परिणाम नहीं है।
आर्थिक प्रगति इकोनॉमिक डेवलपमेंट में सिर्फ <clears throat> नया चेंजेस लाने से रिजल्ट में नहीं होगा, बल्कि संपूर्ण समाज के सामूहिक एवं सतत प्रयत्नों का परिणाम होता है। सब लोग मिले हुए हैं, मदद कर रहे हैं, कहीं ना कहीं सारे लोगों का इन्वॉल्वमेंट है आर्थिक प्रगति में, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी में, इक्विलिब्रियम में, तभी वो होता है। जबकि शुम्पीटर ने आर्थिक विकास को व्यापार चक्र के नवप्रवर्तन का परिणाम मानते हैं, जबकि शुम्पीटर का कहना है कि बिजनेस साइकिल, ट्रेड साइकिल जो हम जिसकी बात कर रहे हैं, जिस पर थ्योरी डिस्कशन कर रहा है, वही इसका परिणाम है। जबकि ऐसा नहीं होता है। ट्रेड साइकिल को चलाने वाले लोग हैं, जितने भी अंग हैं, वो सामाजिक तौर पर सतत रूप से यानी कंटिन्यूएंस यानी लगातार रूप से उसमें लगे हुए थे, तभी ऐसा हुआ। और शुम्पीटर का कहना है कि सिर्फ व्यापार चक्र से हो जाता है, व्यापार चक्र से नहीं होता है। वास्तविक जगत में ऐसे देखने को कभी नहीं मिला है। उपर्युक्त आलोचना का यह अभिप्राय नहीं है कि आर्थिक विकास में नवप्रवर्तन का कोई महत्व नहीं है। नवप्रवर्तन निश्चित रूप से आर्थिक क्रियाकलापों को प्रोत्साहित करता है, लेकिन नवप्रवर्तनों के द्वारा आर्थिक विकास आर्थिक विकास या व्यापार चक्र की अवधारणा का ठीक प्रकार से विश्लेषण नहीं कर सकते हैं। तो हम आपको शॉर्ट में समझाते हैं एक बार पूरा। शुम्पीटर का कंसेप्ट था कि जब आर्थिक परिस्थितियों में उतार चढ़ाव होने लगता है तो नवप्रवर्तन का सिद्धांत आया। नवप्रवर्तन के सिद्धांत से हम क्या करते हैं, नवीन साम्य की स्थिति को लेते हैं। हम शॉर्ट में समझा रहे हैं इन नट सेल में। उसके बाद कुछ बातें हैं, नवीन वस्तुओं का उत्पादन, नवीन पद्धति का विकास, न्यू टेक्नोलॉजी का, नए बाजार, कच्चे माल के नए स्रोत। ठीक है, मान लीजिए कोयला का हम कोई चीज़ बना रहे हैं, कोयला से रिलेटेड कोई काम करते हैं, कोयला अगर हमको एक सौ रुपया कुंटल मिल रहा है तो हम नया जगह खोज लेंगे जहाँ हमको जो है सत्रह अठारह रुपया किलो के हिसाब से, माफ़ कीजिएगा, सत्रह अठारह रुपया मतलब कि नब्बे से अस्सी रुपया कुंटल में ही मिलने लगे। तो नए नए स्रोत को उत्पन्न करना, जैसे कोयला का हम एग्जाम्पल लेके सौ रुपया कुंटल मिल रहा है तो दिमाग लगाएंगे कि अस्सी रुपया कुंटल कहाँ मिलता है कम दाम में। इस प्रकार शुम्पीटर का नवप्रवर्तन आविष्कार में मौलिक भेद है। आविष्कार करना और नवप्रवर्तन का कंसेप्ट अलग है, चूंकि नवप्रवर्तन के लिए जिम्मेदार कौन होता है, केंद्र बिंदु उद्यमी है। शुम्पीटर ने दो बातों पर बहुत ज़्यादा बल दिया है। एक तो समृद्धि काल यानी कि जो डेवलपमेंट का जो पूरा एज है उसमें हम कैसे जा सकते हैं, तो नए तकनीक, नई प्रक्रिया, नए पद्धति को लाकर। और प्रतिसार अथवा मंदी क्या होता है, प्रतिसार अथवा मंदी क्या होता है, जब नवीन उद्योगों का विकास, नई वस्तुएं बाजार भर जाती है तो अब वस्तु तो बिक नहीं रहा है, क्योंकि लोगों की क्रय शक्ति प्रभावित हुई है, खरीदने की रुचि प्रभावित हुई है, इसी वजह से। और आलोचना में तो हम आपको बताया ही कि पहला कहता है पूर्ण रोजगार, तो वो अवास्तविक है। दूसरा कहते हैं कि वास्तविक जगत में नवप्रवर्तन का पोषण के आधार पर या जो बैंक की साख की पूर्ति में जो वृद्धि हो गई है उसके आधार पर होता नहीं है, जबकि वास्तविक जगत में नवप्रवर्तन वित्त पोषण से बचतों को, वित्त पोषण में डेवलपमेंट फंड्स रखते हैं वो अपने पास सेविंग्स रखते हैं, जिससे वो मंदी की स्थिति से बच जाते हैं। और नवप्रवर्तन केवल परिणाम नहीं है, बल्कि समाज के सभी लोग मिले हुए हैं तभी बदलाव आया, किसी एक उद्यमी के चाल लेने से ऐसा नहीं हो सकता है। तो इस तरह से यह वीडियो कंप्लीट हुआ। आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और दूसरों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching BYOMKESH ji.